नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पैसे रखने के लिए खरीद लो अब एक तिजोरी, क्योंकि 29, 30, 31 दिसंबर को ये छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे जीवन में आने वाले सभी परेशानियों और खुशियों का मुख्य कारण ग्रहों की चाल होता है। ग्रहों की चाल के कारण ही हम सभी अपने जीवन में कई प्रकार के बदलाव देखते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 29, 30 और 31 दिसंबर को कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और 29, 30, 31 दिसंबर को इन महादुर्लभ शुभ संयोग के बनने के कारण इन तीन दिनों के भीतर कुछ राशि वाले जातकों को अपने जीवन में बहुत बड़ी खुशखबरी एवं बड़ी सफलताएं देखने को मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, दरअसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि विशेषकर 29, 30 और 31 दिसंबर का दिन इन राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही खास रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, और इतना ही नहीं दोस्तों, बता दें कि माता लक्ष्मी की खास कृपा कुछ विशेष राशि वाले जातकों के ऊपर इन तीन दिनों में रहेगी। यानी कि साल के आखिरी ये जो तीन दिन है 29, 30 और 31 दिसंबर, ये बहुत ही लाभकारी कुछ विशेष राशि वाले जातकों के लिए रहने वाले हैं और इनके जीवन में बहुत बड़े बदलाव भी देखने को मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों बता दें कि इन राशि वाले जातकों के ऊपर माता लक्ष्मी की खास कृपा इस इन तीन दिनों में रहेगी, 29, 30 और 31 दिसंबर को। दोस्तों, इन तीन दिनों में कोई बहुत बड़ी खुशखबरी इन्हें प्राप्त होती नजर आएगी, जिसके बारे में इन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। इन राशि वाले जातकों को होने वाले लाभ के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आपसे विनम्र निवेदन है कि वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दें। आपको बताना चाहेंगे कि इन भाग्यशाली राशियों की भक्ति से अब माता लक्ष्मी जी बेहद प्रसन्न हो चुकी हैं, जिससे कि एक नई मिसाल स्थापित करते हुए नजर आएंगे। इन तीन दिनों में इन्हें बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी। इसलिए तो कहा है दोस्तों कि पैसे रखने के लिए खरीद लो अब तिजोरी, क्योंकि 29, 30 और 31 दिसंबर को ये छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, इन छह राशियों के ऊपर भगवती माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी। इन्हें बहुत बड़ी कामयाबी हासिल होगी। अपने जीवन में अब ये दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे। जीवन में होने वाले परिवर्तन इनके लिए बहुत ही लाभकारी रहेंगे। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में इनको बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी और अच्छी सफलता मिलने की संभावना नजर आ रही है। दोस्तों, इस दौरान इनके जीवन में चली आ रही परेशानियां खत्म होगी। इस समय किसी के बहकावे में आकर कोई भी गलत निर्णय या फिर गलत फैसला ना लें।
जो भी फैसला ले वह सोच समझ कर लें। इस दौरान आपको अपने विवेक से काम करने की ज़रूरत है। इस दौरान आपके कार्य क्षेत्र में माता लक्ष्मी कृपा से हर काम पूरा होता नजर आएगा। आपकी लॉटरी भी लगने की संभावना है। धन से माला माल हो सकते हैं। ये छह राशि वाले जातकों के ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा विशेषकर उनतीस, तीस और इकतीस दिसंबर को रहने वाली है। समाज में इनका मान सम्मान बढ़ेगा। अपने वैवाहिक जीवन में इस दौरान खुशियां प्राप्त होंगी। संतान की ओर से कोई उपहार इनको इस दौरान मिलता नजर आएगा। किस्मत चमकने के कारण इनके सभी रुके हुए और अटके हुए कार्य पुनः शुरू हो जाएंगे। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जिनकी हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं? तो ये दोस्तों सबसे खुशनसीब और सबसे भाग्यशाली जो सबसे पहली राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जात को बता दें कि समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, कई प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपके अटके हुए लटके हुए काम पूरे होंगे। लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। इसमें दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे। मेष राशि के जात को माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके कार्य क्षेत्र में तेजी से विस्तार होता हुआ नजर आएगा। नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करेंगे तो वहीं लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। साथ ही आपकी इनकम डबल हो जाएगी। बैंकिंग के क्षेत्र से आपको लोन वगैरह मंजूर होगा। साथ ही साथ साझेदारी में किए गए बिजनेस व्यापार में आपको अधिक से अधिक धन लाभ देखने को मिलेगा। और दोस्तों इतना ही नहीं, बता दें कि रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। अब अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से आपके वैवाहिक जीवन में जो उतार चढ़ाव चले आ रहे थे वो खत्म होंगे और 29, 30 और 31 दिसंबर को बहुत बड़ी खुशखबरी आपके जीवन साथी से संतान को लेकर मिलेगी। निश्चित तौर पे आपको धन से संबंधित समस्याएं सुलझती नजर आएगी। बैंक बैलेंस आपका बढ़ेगा, धन खर्चों में थोड़ी सी कमी आएगी। साथ ही लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। यहाँ तक कि धन से मालामाल होने से अब कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि माता लक्ष्मी की खास कृपा और विशेष कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी और साथ ही कुछ मुख्य कार्यक्रमों का आयोजन कर सकते हैं। धर्म कर्म के कार्यों में खर्च करते नजर आएंगे। माँ लक्ष्मी कृपा से अविवाहित जातकों के नए रिश्ते तय हो सकते हैं। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों, वो है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों, अब 29, 30 और 31 दिसंबर को आपको जरूर विशेष खुशखबरी प्राप्त होगी, क्योंकि माता लक्ष्मी कृपा से धन संबंधित समस्याएं दूर होंगी। अनेक प्रकार के लाभ प्राप्त होंगे। यहाँ तक कि पैसे से जुड़ा मामला सॉल्व होगा। पैसे की कमी जो मैं पहले महसूस करते थे अब नहीं कर पाएंगे। और आपकी नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा। प्रमोशन आपको मिल सकता है। साथ ही बड़ी कंपनी से आपको जॉब के लिए ऑफर आ सकता है। विदेश की यात्राएं होंगी, विदेशी कंपनी से लाभ होगा।
विदेशी कंपनी से आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा, साथ ही साथ वहाँ पर सेटलमेंट होने का मौका मिलेगा। साथ ही यहाँ पर आपके बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा, शिक्षा के मामले में आप लकी रहेंगे। शिक्षा में आप उत्तीर्ण यानी कि उच्च शिक्षा की श्रेणी या प्राप्ति के लिए आप बड़े संस्था में दाखिला ले सकते हैं। साथ ही विदेश की यात्राएँ हो सकती हैं, बिज़नेस व्यापार या कारोबार के सिलसिले से आप यात्राएँ कर सकते हैं। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है तुला राशि। तुला राशि की जात को बता दें कि अब आपके ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी खास कृपा उनतीस, तीस और इकतीस दिसंबर को रहेगी। अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे, पैसे से जुड़े मामले आपके सॉल्व होंगे। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि आपके पुराने दोस्तों से साथ सहयोग ज़्यादा बढ़ेगा। कोई महत्वपूर्ण बिजनेस व्यापार का आप विस्तार करेंगे। आप अपने बिजनेस व्यापार में ज़्यादा से ज़्यादा धन निवेश करने की सोच रहे हैं तो ये समय आपके लिए उपयुक्त कहा जा सकता है। साल के ये आखिरी तीन दिन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। ये किसी चमत्कार से कम नहीं रहेंगे क्योंकि माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। अनेक प्रकार के सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के जातकों अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। माँ लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। इसमें कोर्ट कचहरी के मामले में आपकी विजय प्राप्त होती नजर आएगी। साथ ही प्रेम जीवन में काफ़ी खुशियां बरसेंगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ मीठी मीठी बातें हो सकती है। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान बढ़ेगा। समाज में आप कामयाबी हासिल करेंगे। अपनी वाणी के द्वारा महत्वपूर्ण कार्य करते नजर आएंगे। जो भी निर्णय आप इसमें लेंगे वो डिसीजन आपका सही साबित होता नजर आएगा। आपके द्वारा लिया गया फैसला बहुत ही बेहतर होता नजर आएगा। जो कुछ भी आप निर्णय लेंगे उसमें सफलता आपकी निश्चित तौर पे होगी। कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे, कुछ महत्वपूर्ण आपके अवसर हाथ भी लग सकते हैं। आप अगर इसमें ईमानदारी से कोई भी काम करेंगे तो सफलता कदम चूमती चली जाएगी। अब जो अगली यानी जो छठवीं जो राशि है जो करोड़पति बनने वाली है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि की आपको बता दें कि अब आपके ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी जी बहुत खुश हो चुकी हैं। अब आपके भाग्य सातवें आसमान पर रहने वाले हैं। माता लक्ष्मी कदम अब आपके घर में पड़ने वाले हैं, क्योंकि उनतीस, तीस और इकतीस दिसंबर को विशेष दुर्लभ शुभ संयोग के कारण और ग्रहों की चाल के कारण आपको धन से मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। धन से जुड़ा मामला सॉल्व होगा, बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, लॉटरी सट्टे में लाभ होगा, जमीन प्रॉपर्टी बेच कर अच्छा खासा धन लाभ कमा सकते हैं। साथ ही आप शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा धन लाभ कमा सकते हैं। साथ ही दोस्तों बता दें कि इन छह राशियों के ऊपर धन की देवी की विशेष कृपा दृष्टि माँ लक्ष्मी की रहेगी। इनकी जीवन की जो समस्याएं और कष्ट हैं वो माता लक्ष्मी जी अब दूर करने वाली हैं। इसीलिए तो कहा है दोस्तों कि पैसे रखने के लिए खरीद लो अब एक तिजोरी, क्योंकि उनतीस, तीस और इकतीस दिसंबर को ये छह राशियां होंगी करोड़पति। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।